दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं infinix hot 10 मॉडल। बता दें दोस्तों एक्स छः सौ बिरासी। इस मॉडल के बारे में कि कभी-कभी मेरे पास जो कस्टमर फ़ोन लेके आता है, हम डिस्प्ले तीन चार चेक कर लेते हैं, डिस्प्ले पे लाइट नहीं आता है, ग्राफिक्स बनता है, हम ध्यान नहीं देते हैं। दोस्तों डिस्प्ले पे लाइट नहीं आ रहा है, एलसीडी लाइट का ये वीडियो आपको बनाए हुए हैं hot ten, Infinix hot ten X छः सौ बिरासी का। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे अगर लाइट नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करें, आई टेस्टिंग कर लें, कनेक्टर को चेक कर लें। सबसे पहले कनेक्टर सही है या नहीं है। कनेक्टर को चेक करने के बाद ही दूसरा प्रोसेस स्टार्ट करें, क्योंकि बहुत सारा फ़ोन आता है, कस्टमर लेके आता है, जिसमें क्या होता है वाटर डैमेज होने के वजह से यहाँ पे पिन शॉर्ट हो जाता है, प्रिंट मिस हो जाता है, और प्रिंट मिस हो जाता है इसके वजह से भी आ, मेरे जो भी कस्टमर के फ़ोन है उस फ़ोन में आपको लाइट नहीं आएगा, लाइट का प्रॉब्लम आएगा, ग्राफिक्स बनेगा बट लाइट नहीं आएगा। तो यहाँ पे लाइट नहीं आ रहा है तो यहाँ पे मेन तीन पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हैं, तीन पॉइंट ही चेक करना है। यहाँ पे पिन का बात करें, एक और दो, ये दोनों पिन पे सबसे पहले आप क्या करें, हमेशा कोल्ड टेस्टिंग करने के बाद ही आगे का प्रोसेस आप करें। कोल्ड टेस्टिंग में यहाँ पे दोनों पॉइंट पे जीआर ले लें, अगर जीआर सही आ रहा है तो ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इस पॉइंट पे जीआर ले लें और यहाँ पे उनचालीस नंबर पॉइंट पे जो दिखा रहा है यहाँ पे इस पॉइंट पे, ये तीनों पॉइंट चारों पॉइंट जो है इस पे हम जीआर ले लेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि यहाँ पे जीआर इस लाइन में अगर नहीं आ रहा है तो डायरेक्ट इस लाइन को हम फॉलो करेंगे और कहीं से लाइन ब्रेक होगा उस लाइन को हम क्या करेंगे, जंपर कर देंगे तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो लाइन सबसे पहले कोई भी काम करने से, काम आगे बढ़ाने से पहले हमको क्या करना है, जीआर लेना है। जीआर लेने के बाद ही कोई भी प्रोसेस आगे करें। और इस लाइट में बता दें कि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है तो यहाँ पे कॉइल से प्रॉब्लम आता है। जो बूस्ट कॉइल है, इस बूस्ट कॉइल से प्रॉब्लम आता है। जो वोल्टेज को फोर पॉइंट ज़ीरो वोल्टेज को यहाँ पे four point zero, four point two voltage को चौदह वोल्टेज या सोलह वोल्ट, सोलह वोल्टेज में कन्वर्ट करता है, सबसे ज़्यादा इसी से प्रॉब्लम आता है। बहुत सारे लोग तो बिना देखे इसको क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, रिप्लेस करने से लाइट आ जाता है। लेकिन सबसे पहले क्या करें, हम चेक करें हाँ कि इस पे आपको वोल्टेज कितना आ रहा है, स्विचिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है, चेक करने के बाद ही आगे का प्रोसेस करें।
यहाँ पे जो वी बस आता है, वी एस वाई एस आता है, यहाँ पे इस पॉइंट पे ये आपको डायरेक्ट चार्जिंग आईसी से आता है, आप देख सकते हैं। कभी-कभी ये कैप शॉर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से भी प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ से आपको चार्जिंग आईसी से आया, यहाँ पे आके आपको स्विचिंग होगा। स्विचिंग होने के बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ से स्विचिंग होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे डायोड लगा हुआ है, टीबीएस डायोड लग, लगा हुआ है। इसमें क्या होता है कि इधर से जो वोल्टेज चला जाएगा, इधर से रिटर्न नहीं आएगा। तो इस डायोड में भी कभी-कभी प्रॉब्लम होता है, लीकेज हो जाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आना स्टार्ट होता है। डिस्प्ले पे लाइट आएगा, भाग जाएगा, या फिर बहुत सारा प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाता है लाइट से रिलेटेड। लाइट तो आएगा, अगर लीकेज होगा लाइट आएगा, बट प्रॉपर लाइट नहीं आएगा। दोस्तों लाइट सेक्शन में ज़्यादा कुछ नहीं है यहाँ पे, ज़्यादातर अगर 99% अगर बात करें, इस कॉइल में ही प्रॉब्लम आता है, इस कॉइल को चेंज करने से सही हो जाता है। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। वीडियो को देखने के thank you दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।